आईफोन की प्राइसिंग तो एकदम आसमान छू रही है, मतलब एक लाख रुपए का फ़ोन, एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपए का फ़ोन, भाई इतने में तो सेकंड हैंड ऑल्टो आ जाए। और ऐसा नहीं है apple अभी जो रिसेंटली अपने iphones को लॉन्च कर रहा है उनके ही प्राइस ज़्यादा है। apple जब से इंडिया में अपने iphones को लाया है तब से उनके जो फ़ोन्स की प्राइसिंग होती है वो नॉर्मल फ्लैगशिप फ़ोन से काफ़ी ज़्यादा होते हैं। बट ऐसा क्यों है एंड कैसे apple दुनिया की पहली ऐसी कंपनी बन गई जो प्राइवेट सेक्टर में वन ट्रिलियन डॉलर हिट की है। तो आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सब टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, तो आज आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहो। एंड बाय the way आज मेरा तबीयत थोड़ा सा ख़राब है, तो अगर वीडियो में मैं थोड़ा लो फील करूँ तो I am extremely sorry for that, but मैं अपना लेवल बेस्ट दूंगा कि आप लोगों को एकदम अच्छे से समझा पाऊँ। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके घंटा भी दबा देना। So hello viewers, Adi here and you are watching interesting channel called Adi K Minds. अब देखो भाई, apple स्टार्टिंग से अपने iphones में कुछ नया करते आ रहा है और इनका सबसे ज़्यादा खर्चा होता है आर एंड डी में, मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट। इनके पास काफ़ी सारे इंजीनियर्स हैं, काफ़ी सारे साइंटिस्ट हैं जो लाइक दिन रात एक करके नए नए चीज़ों पे रिसर्च करते हैं एंड फिर उसे अपने iphones में डेवलप करने की पूरी कोशिश करते हैं। अभी देखा जाए तो स्मार्टफोन्स का जो ट्रेंड था वो सबसे पहले apple ने लाया था अपने फर्स्ट जनरेशन आईफोन के साथ में। फिर उसके बाद फिंगरप्रिंट का ट्रेंड भी आईफोन फाइव एस में हमें देखने को मिला, डुअल कैमरा सेटअप का भी ट्रेंड आईफोन सेवन प्लस में आया था एंड फिर अभी रिसेंटली जो नॉच का ट्रेंड चालू है वो भी apple ने ही लाया था अपने आईफोन टेन में। तो आर एन डी में इनका बहुत सारा पैसा जाता है। अभी ऐसा नहीं है ये सभी चीज़ apple ही लाइक लाया है, पहले भी काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं जो इन चीज़ों पे काम कर चुके हैं बट वो अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं। और apple क्या करता है, किसी भी चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से अपने प्रोडक्ट्स में इम्प्लीमेंट कर पाते हैं एंड दूसरे ब्रांड्स उसे इजीली कॉपी कर लेते हैं। अभी मैं आपको एग्जांपल देना चाहूंगा, मोटोरोला ने अभी रिसेंटली अपना नया फोन लॉन्च किया है वन पावर। अभी पीछे की तरफ से और आगे की तरफ से आपको देख के समझ में आ जाएगा ये किसका डिजाइन है। तो इन्होंने आर एन डी पे कुछ खर्चा किया ही नहीं, मतलब इन्होंने कुछ नया लाया नहीं है, ऑलरेडी ये चीज़ किसी कंपनी ने कर चुके हैं। तो जिस कंपनी ने किया है उनका पैसा खर्च होता है जो कि है apple are and D में। बट ये देखो भाई, जो apple के आईफोन से ये तो पूरे वर्ल्ड वाइड में एक्सपेंसिव है, मतलब फ्लैगशिप फ़ोन माने जाते हैं और भाई रहेगा भी, मतलब सब कुछ इनका टॉप लेवल का होता है, एकदम बेस्ट होता है। बट इंडिया में बाहर के कंट्री से ज़्यादा एक्सपेंसिव क्यों होते हैं? मतलब अभी बाहर आईफोन टेन एस का प्राइस है starting around triple nine dollar और इंडिया में अगर हम कन्वर्ट करें तो वो होगा कुछ सेवेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। बट हमारे कंट्री में आईफोन टेन एस की प्राइस के स्टार्टिंग है
Ninety nine thousand nine hundred rupees.
ऐसा क्यों है? तो अब मैं आपको वो एक्सप्लेन करता हूँ, तो भाई वीडियो को एंड तक देखते रहो ताकि आपको पूरे अच्छे तरीके से समझ में आ जाए।
अब यहाँ पे जो सबसे पहला और मेन रीज़न है कि ये लोग एफ डी आई नहीं खोल सकते, मतलब अगर सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो ये लोग अपना रिटेल आउटलेट नहीं खोल सकते हैं। तो आप पूरे इंडिया में कहीं पे भी apple का वो जो लोगो रहता है वो आप किसी भी स्टोर के सामने नहीं देखेंगे। जैसा अभी सैमसंग का हमें देखने को मिलता है, एल जी का देखने को मिलता है, वैसा apple का कभी भी नहीं देखने को मिलेगा। हमेशा कोई आई एस्पायर हो गया या फिर मैपल हो गया, ऐसा जो भी ऑथराइज्ड रीसेलर रहते हैं उनका ही नाम रहता है आगे बोर्ड पे। apple का लोगो जैसा बाहर के कंट्रीज में होता है वैसा हमारे इंडिया में नहीं होता है, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट का ये रूल है कि अगर आपको रिटेल आउटलेट खोलना है तो जो थर्टी परसेंट सोर्स है वो हमारे कंट्री से होना चाहिए। बट भाई अभी जो लेटेस्ट आईफोन लॉन्च किया है apple ने, वो उसका जो पार्ट्स है वो अराउंड अट्ठाईस प्लस कंट्री से लाए हैं एंड फिर एक ही जगह उसे असेंबल्ड किए हैं। तो जो थर्टी परसेंट वाला सीन है उसे तो हटा ही दो। तो जो आईफोन टेन एस है या फिर टेन एस मैक्स है या फिर प्रीवियस जितने भी iphones है वो बाहर के कंट्री से हमारे कंट्री में आते हैं। तो भाई अगर आप बाहर के कंट्री से कोई भी चीज़ इंडिया में लाओगे तो आपको कस्टम ड्यूटी पे करना पड़ता है और ये बहुत ही ज़्यादा होता है। अभी जितना मुझे आइडिया है iphones पे शायद around fifteen percent custom duty pay करना होगा। तो अभी देखो आईफोन टेन एस की इंडिया में प्राइसिंग कितनी है, एक लाख रुपए अराउंड, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे पंद्रह परसेंट कस्टम ड्यूटी देना पड़ता है apple को। तो अगर इंडिया में ही apple अपने प्रोडक्ट्स को बनाए तो पंद्रह परसेंट कस्टम ड्यूटी नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो पंद्रह परसेंट का तो हमें डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी कि फ्लैट पंद्रह हज़ार रुपये कम हो जाएगा। तो आईफोन टेन एस की प्राइसिंग हो जाएगी around eighty five thousand rupees, ठीक है। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि apple ऐसा करे, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि क्यों इंडिया में iphones expensive है इतने। तो यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये तो भाई apple वालों को अपने iphones के लिए देना पड़ेगा इंडियन गवर्नमेंट को। अब यहाँ पे बात खत्म नहीं हुई, हमारे कंट्री में जी एस टी भी लागू है। अभी दुबई में तो कोई टैक्सेस लगते नहीं है जहाँ तक मुझे पता है, तो उनका कोई सीन है नहीं, बट हमारे इधर अराउंड बारह परसेंट जी एस टी देना पड़ता है iphones के ऊपर, ठीक है। तो अभी जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर हम ये हटा दे कस्टम ड्यूटी तो प्राइस हो जाएगा आईफोन टेन एस का एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। और अगर हमारे कंट्री में कोई भी टैक्स ना लगे, मतलब कोई भी चीज़ हमें देने की ज़रूरत ही नहीं है इंडियन गवर्नमेंट को, ठीक है, तो बारह परसेंट का और हमें डिस्काउंट मिल जाएगा। तो उसके बाद जो आईफोन टेन एस की प्राइसिंग हो जाएगी एटी फाइव थाउजेंड माइनस बारह परसेंट, तो I think लगभग कुछ सेवेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ रहेगा। और बाहर की कंट्री में देखा जाए तो इतना ही है, कुछ सिमिलर है। तो ये दो मेन रीज़न है जिसके वजह से इंडिया में iphones expensive है, चाहे वो टेन एस हो, टेन एस मैक्स हो, टेन हो, जितने भी iphones के मॉडल अवेलेबल हैं ये इसीलिए महंगे हैं क्योंकि apple इंडिया में कोई भी प्रोडक्ट्स नहीं बनाता है। बीच में एसी बनाना स्टार्ट किया था बट शायद अब वो भी बंद हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पे हमें जी एस टी देना पड़ता है, फिर उसके बाद कस्टम ड्यूटी लगता है, और apple का खुद का तो रिटेल आउटलेट है नहीं, तो इनको डिस्ट्रीब्यूटर्स पे भी देना पड़ता है। तो अभी सपोज मान लो आने वाले कुछ सालों में apple ने अपना फैक्ट्री इंडिया में ही डाल दिया और iphones इंडिया में ही बनने लगे, तो पहला फैक्ट्री अगर वाराणसी में खुला, नहीं नहीं भाई यूपी में नहीं, पता चला योगी जी ने apple का नाम हटा के सैंपल रख दिया, हैशटैग पीजे। तो मान लो कोई भी स्टेट में अगर apple ने अपना फैक्ट्री डाल दिया iphones का, तो ईजिली कहीं पे भी वो भेज सकते हैं और उनका ज़्यादा ट्रैवलिंग का भी खर्चा नहीं होगा। बट ऐसे apple का ट्रैवलिंग में भी बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, मतलब वो ज़्यादातर अपने iphones को प्लेन से भेजते हैं, शिप बहुत कम यूज़ करते हैं। अभी या तो विजय माल्या उनका फूफा होगा कि किंगफिशर यूज़ कर लेते होंगे, अब तो वो भी बंद हो गया या क्या है वो तो मुझे नहीं पता, बट ज़्यादातर प्लेन से ही जाता है और ये एक फैक्ट है, ठीक है। तो इस वजह से भी एक तो इंडिया में आने का खर्चा पहले प्लेन से iphones हो गए, फिर उसके बाद इंडिया में आने के बाद भी ऑल ओवर जितने भी स्टेट हैं, फिर उसके बाद सिटी हो गए, टाउन हो गए, हर जगह iphones जाता है, तो वहाँ तक जाते जाते और खर्चा बढ़ जाता है। तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें रहती हैं इन्हें हम देखते नहीं है, बस इंस्टाग्राम पे कुछ भी डाल देंगे कि आईफोन टेन एस की प्राइसिंग तो सत्रह हज़ार पाँच सौ है बट बिक रहा है एक लाख में, आईफोन इतना कमीशन ले रहा है, सब लाइक फेक रहता है, ऐसे ही जोक रहता है, इन सब बातों को सीरियसली मत लिया करो। तो ये जितने भी रीजंस मैंने आपको बताया है इस वजह से iphones एक्सपेंसिव है इंडिया में। तो भाई कल रात में तबीयत मेरी बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई थी, तो मैं सोचा नेक्स्ट डे थोड़ा बाहर ऐसा नेचर में आके शूट करूँ। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया है कि क्यों iphones एक्सपेंसिव है इंडिया में, तीन रीजंस थे। पहला है जी एस टी की वजह से बारह परसेंट देना पड़ता है, और दूसरा है कस्टम ड्यूटी जो कि पंद्रह परसेंट देना होता है, और तीसरा तो मान लो बोनस ले लो कि हाँ ट्रैवलिंग का खर्चा हो जाता है क्योंकि यहाँ पर कोई भी रिटेल आउटलेट है नहीं। और अगर इंडिया में कोई भी टैक्स ना लगे, मतलब जी एस टी ना देना पड़े apple को, और अगर इंडिया में ही apple अपने iphones को बनाए तो कस्टम ड्यूटी भी नहीं देना पड़ेगा। तो जो iphones की प्राइसिंग रहेगी, अगर जैसा कि मैंने पूरा वीडियो में टेन एस का एग्जांपल लिया है, वो हो जाएगा कुछ around seventy four thousand rupees का। और कोई भी कंपनी अपने जेब में से कस्टम ड्यूटी या फिर जी एस टी डालेगी नहीं, तो वो हमसे एक्स्ट्रा पैसा ले रहे हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा कि apple बहुत ही कम प्रॉफिट ले रहा है, डेफिनेटली वो हमसे ज़्यादा प्रॉफिट ले रहा है, बट जितना हम मीम पेजेस पे देखते हैं कि हाँ इतने का बनता है और इतना ज़्यादा चार्ज करते हैं, वो भी सही नहीं है। तो अब बात आती है कि कैसे apple दुनिया की पहली प्राइवेट सेक्टर में कंपनी बन गई जिसने वन ट्रिलियन डॉलर हिट किया, और भाई ये बहुत ही बड़ा नंबर होता है। एंड apple के पास इतने सारे कैश पड़े हैं कि अगर हम गूगल, अमेजॉन और माइक्रोसॉफ्ट का मिला देना तो भी भाई उतना नहीं बन पाता है। तो apple बहुत ही बड़ी कंपनी है एंड apple मतलब साल में बस दो इवेंट लाता है और दुनिया की पहली ट्रिलियन डॉलर कंपनी बन जाता है। और यहाँ पे हमारे सैमसंग हो गए, शाओमी हो गए, ओप्पो, वीवो हो गए, मतलब हर तीन महीने पे कूलर, ए सी, और भाई अपना शाओमी तो चड्डी बनियान, सोफ़ा, झाड़ू पोछा, पता नहीं क्या क्या बनाता रहता है, फिर भी वो लोग हिट नहीं कर पाए। इसका मेन रीज़न ये है कि apple की जो मार्केटिंग स्ट्रैटेजी वो बहुत ही तगड़ी है। वो अपने सभी डिवाइसेस के जो इंटरफेस होते हैं उसको इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाते हैं कि अगर एक बार कोई बंदा apple का कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करने लगेगा तो वो ऑलमोस्ट लाइफ टाइम के लिए उसको ही अपग्रेड करता रहेगा। एंड उसके बाद उनका जो ऑपरेटिंग होता है वो बहुत ही तगड़ा होता है, बहुत फास्ट होता है। उसके बाद अभी जो रिसेंटली iphones लॉन्च हुए उनकी बैटरी लाइफ भी बहुत बढ़िया है। कैमरे के लिए तो मान लो apple जाना ही जाता है। एंड apple म्यूज़िक इतने अच्छे तरीके से apple ने डिज़ाइन किया है, मतलब एकदम वेल ऑर्गेनाइज्ड है। प्लेलिस्ट इतना बढ़िया है कि लाइक उससे भी लोग परचेस कर लेते हैं। इवन मैं खुद अपने मैकबुक प्रो में पर मंथ वन ट्वेंटी रुपीज़ देता हूँ, मेंबरशिप मैंने लिया है, जबकि वो सारे सॉन्ग्स यूट्यूब पे अवेलेबल है। बट मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो आपको एडिक्शन लग जाएगा एक बार अगर आप apple के कोई भी प्रोडक्ट्स यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे। एंड उसके बाद आफ्टर सेल्स एंड सर्विस की बात आती है तो सर्विस सेंटर में भी apple बहुत ज़्यादा कमाता है। मतलब भाई जितना तो प्रोडक्ट बेच के नहीं कमाएगा उतना तो सर्विस सेंटर से कमा लेता है। और अगर आप apple का कोई प्रोडक्ट यूज़ करते हो इंडिया में और आपने अभी तक सर्विस सेंटर के चक्कर नहीं खाए तो आप वीडियो को पॉज करो और जाके नारियल फोड़ो, क्योंकि भाई आप बहुत ही लक्की इंसान हो। मतलब अगर वारंटी पीरियड में आपका फ़ोन ख़राब होता है और apple की गलती है तब तो आपको एकदम नया आईफोन मिल जाएगा, और अगर आपकी गलती है यानी कि फिजिकल डैमेज है या फिर लिक्विड डैमेज है तो आपको लाइक अराउंड चालीस से पचास हज़ार रुपये देना पड़ेगा रिप्लेसमेंट के लिए। तो ये एक बहुत ही बड़ा नंबर है। अभी रिसेंटली मेरे एक फ्रेंड का आईफोन टेन टूट गया था तो उसका रिप्लेसमेंट के लिए apple ने fifty six thousand five hundred rupees मांगा था। फिर उसके बाद एक बार मेरे फ्रेंड का मैकबुक प्रो टूट गया था तो उसका स्क्रीन रिपेयर करने के लिए forty two thousand four hundred rupees लगा था। तो आफ्टर सेल्स एंड सर्विस में जो भी आप पैसा देते हो बहुत ही ज़्यादा लग जाता है। तो ये सब कोई देख के लाइक apple अभी दुनिया की पहली ऐसी कंपनी बन गई प्राइवेट सेक्टर में जिसने वन ट्रिलियन डॉलर हिट किया है। तो एक्चुअली वीडियो बहुत ही बड़ा हो चुका है, अभी बताने के लिए तो बहुत कुछ है बट अभी इस वाले वीडियो के लिए मैं इतना ही रखता हूँ। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को और डिटेल में बताऊंगा। और तबीयत मेरा थोड़ा सा यार ख़राब था, इस वजह से वीडियो उतने अच्छे तरीके से बन नहीं पाए, बट I hope आप लोग समझ गए होंगे जो मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश किया हूँ। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, और अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया तो I am really sorry. अगर आपको पता है कि क्या उसका सही है तो प्लीज़ नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता दो। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके घंटा भी दबा दो, और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लो, मेरा यूज़र नेम है adi K minds. गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद, thank you.